Hi guys, welcome back. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं यूग्लिना में पाए जाने वाला रिप्रोडक्शन। यूग्लिना में सिर्फ एसेक्सुअल मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है, sexual reproduction is completely absent here. और एसेक्सुअली ऑर्गेनिज्म या तो बाइनरी फिजन या फिर मल्टीपल फिजन से डिवाइड कर सकता है। फिजन का मतलब होता है स्प्लिटिंग, यानी कि फिजन के दौरान ऑर्गेनिज्म की बॉडी स्प्लिट कर जाती है इनटू वेरियस इंडिविजुअल्स। अब बाइनरी फिजन में बाय का मतलब है टू, तो बाइनरी फिजन में ऑर्गेनिज्म की बॉडी दो इंडिविजुअल्स में स्प्लिट होती है। जैसे अगर ये मेरा एक इंडिविजुअल है और ये उसके अंदर का मैं मान के चल रही हूँ न्यूक्लियस है, और न्यूक्लियस में मान लो टू एन जेनेटिक मटीरियल है, क्रोमोसोम्स है और उसका जेनेटिक मटीरियल टू एन है। तो सबसे पहले तो जो इसका जेनेटिक मटीरियल है वो डबल होगा और डबल होकर वो हो जाएगा फोर एन, यानी कि DNA will undergo replication and DNA content will become double और वो टू एन से फोर एन हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप होगा कि जो इसका न्यूक्लियस है वो डिवाइड कर जाएगा। ऐसे मतलब वो डिवाइड करेगा कि हर न्यूक्लियस के पास टू एन जेनेटिक मटीरियल हो। एंड then finally जो ऑर्गेनिज्म का साइटोप्लाज्म है वो भी डिवाइड कर जाएगा, जिससे आपके पास दो इंडिविजुअल्स आए और हर इंडिविजुअल के पास एक न्यूक्लियस हो जिसमें जेनेटिक मटेरियल टू एन हो, और यानी कि ये जो दो इंडिविजुअल्स हैं ये दोनों इंडिविजुअल्स एक दूसरे से काफ़ी आइडेंटिकल हैं। ये बाय the way मैंने टू लिखा है, ये दोनों इंडिविजुअल्स एक दूसरे से बहुत आइडेंटिकल होंगे एंड ये पेरेंट इंडिविजुअल के भी आइडेंटिकल होंगे। तो इसको आप कहते हैं बाइनरी फिजन, यानी कि जो सेल बॉडी है वो इस केस में दो डॉटर इंडिविजुअल्स में स्प्लिट हो जाती है। सबसे पहले होगा कैरियोकाइनेसिस। कैरियोकाइनेसिस का मतलब होता है division of nucleus and it is followed by cytokinesis, यानी कि डिवीजन ऑफ साइटोप्लाज्म। अब जब आपने बाइनरी फिजन देखा तो मल्टीपल फिजन देख के आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे जो ऑर्गेनिज्म की बॉडी है या सेल बॉडी है वो मल्टीपल डॉटर इंडिविजुअल्स में स्प्लिट हो रही है। बट क्वेश्चन आता है हाउ, ये कैसे पॉसिबल है? तो देखिए उसमें क्या होता है कि जैसे अगर ये मेरा ऑर्गेनिज्म है और ये उसका न्यूक्लियस है, तो न्यूक्लियस बार बार डिवाइड करता जाएगा, बार बार जो जेनेटिक मटेरियल है वो इसका रेप्लिकेट होता जाएगा एंड वो बार बार डिवाइड करता जाएगा सच that आपको ऑर्गेनिज्म की सेल बॉडी के अंदर मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन मिल जाएगी। तो ये जो मैं सर्कल बना रही हूँ ये सारे मेरे न्यूक्लियस हैं। And then after some time जब आपकी ये मल्टी न्यूक्लिएटेड सिचुएशन अराइज हो गई है, उसके बाद हर न्यूक्लियस के अराउंड थोड़ा थोड़ा साइटोप्लाज्म इकट्ठा हो जाएगा और साइटोकाइनेसिस टेक प्लेस, जिसके वजह से आपको क्या मिलेगा, आपको बहुत सारे डॉटर इंडिविजुअल्स मिलेंगे और हर डॉटर इंडिविजुअल के पास अपना एक न्यूक्लियस होगा, कुछ इस तरीके से। तो ये होगा आपका मल्टीपल फिजन। तो मल्टीपल फिजन में the cell body will split into many daughter individuals, the nucleus divides several times, यानी कि आपको एक मल्टी न्यूक्लिएटेड सिचुएशन मिल जाती है और हर न्यूक्लियर डिवीजन के बाद साइटोकाइनेसिस नहीं होता, इनफैक्ट एक बार बहुत सारी न्यूक्लियर डिविजन्स हो जाए, मल्टी न्यूक्लिएटेड स्टेज आ जाए, उसके बाद फिर आपका साइटोकाइनेसिस होता है, सच दैट आपको बहुत सारे डॉटर इंडिविजुअल्स मिल जाएंगे। अब देखिए यूग्लिना में पाए जाने वाले बाइनरी फिजन को डिटेल में पढ़ने से पहले हम थोड़ी बहुत इस चीज़ की नॉलेज कर लेते हैं कि बाइनरी फिजन कितने टाइप का होता है। तो बाइनरी फिजन फोर टाइप्स का होता है। पहला है इरेगुलर बाइनरी फिजन, जो कि आपको देखने को मिलेगा अमीबा में। तो ये मैंने अमीबा बना दिया, ये मैंने बना दिया उसका न्यूक्लियस। तो इस वाले फिजन में इरेगुलर से आपको नाम पता से पता लग रहा है कि कोई फिक्स्ड प्लेन ऑफ डिवीजन नहीं है, साइटोकाइनेसिस का कोई फिक्स्ड प्लेन ऑफ डिवीजन नहीं है, कहीं से भी कैसे मर्जी जो है ये डिवीजन हो सकता है। बस शर्त ये होनी चाहिए कि जो दोनों डॉटर इंडिविजुअल्स हैं उनके पास एक एक न्यूक्लियस होना चाहिए। जो लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन है यही इनफैक्ट आपको यूग्लिना में देखने को मिलता है। और इसमें क्या होता है, जो ऑर्गेनिज्म की बॉडी है उसमें जो साइटोकाइनेसिस है वो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अक्रॉस होता है। इस तरीके से लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अक्रॉस ये स्प्लिटिंग होती है। ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन जो कि पैरामीशियम में देखने को मिलता है, इसमें जो स्प्लिटिंग होती है वो अक्रॉस द ट्रांसवर्स एक्सिस होती है। और फाइनली ओब्लिक बाइनरी फिजन जो कि सिरेशियम में देखने को मिलता है, इसमें जो स्प्लिटिंग होती है या जो कट लगता है वो ओब्लिक एक्सिस के अक्रॉस लगता है। तो ये आपके डिफरेंट टाइप के बाइनरी फिजन होंगे और हमने जो फोकस करना है वो है longitudinal binary fission in Euglena. अब हम बाइनरी फिजन देखा जो जाता है यूग्लिना में उसको डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो हम जैसे कि अभी हम देख के आए कि यूग्लिना में लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन हो रहा है, यानी कि इसका जो साइटोकाइनेसिस होगा वो अक्रॉस द लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस होगा, जो कट लगेगा वो अक्रॉस द लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस होगा। दूसरी बात, बाइनरी फिजन कब होता है? Binary fission occurs during favourable conditions of temperature, food and water availability, यानी कि जब यूग्लिना के अराउंड फेवरेबल कंडीशंस है, कोई स्ट्रेसफुल कंडीशन नहीं है, वो optimum conditions of water, food availability and temperature है जो उसकी ग्रोथ के लिए रिक्वायर्ड है, तब उस टाइम पे यूग्लिना बाइनरी फिजन से रिप्रोड्यूस करता है। अब ये जो बाइनरी फिजन है ये सिमेट्रोजेनिक टाइप का होता है, यानी कि जो दो इंडिविजुअल्स आपको मिलेंगे वो दोनों इंडिविजुअल्स एक दूसरे के सिमेट्रिकल होंगे, एक दूसरे की मिरर इमेजेस होंगे। और जैसे कि हम देख के आए हैं यहाँ पे सबसे पहले तो कैरियोकाइनेसिस होगा and it is then followed by cytokinesis या फिर डिवीजन ऑफ साइटोप्लाज्म। अब अगर आपको सेल साइकिल के बारे में थोड़ी सी नॉलेज हो तो आपको ये पता होगा कि किसी भी ऑर्गेनिज्म का जब आप सेल साइकिल पढ़ते हैं तो आपको पढ़ना होता है, जैसे अगर मैं सेल साइकिल की बात करूं तो हम बेसिकली पढ़ते हैं माइटोसिस, और माइटोसिस में आता है एक इंटरफेज और एक आता है एम फेज। अगर आपने ये नहीं पढ़ा है तो ये आपका सेल बायो का एक टॉपिक है। एम फेज में आपके और भी फर्दर फेजेस होते हैं, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज। तो अगर आप सबसे पहले इंटरफेज की बात करें कि यूग्लिना का जब इंटरफेज चल रहा होता है तब उसमें क्या चेंजेस आते हैं, तो पहली बात तो जितने भी ऑर्गेनल्स हैं वो डुप्लीकेट कर जाएंगे। क्यों डुप्लीकेट करेंगे? क्योंकि आपको उनको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना है डॉटर इंडिविजुअल्स में, तो जाहिर सी बात है कि आप अपने ऑर्गेनल्स को डुप्लीकेट करोगे। जैसे आपके वैक्यूल्स है, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल, वो डुप्लीकेट हो जाएंगे, आपके न्यू ब्लिफेरोब्लास्ट्स बनेंगी, जिससे आपका नया पेयर ऑफ फ्लैजिलम अराइज होगा, ताकि एक पेयर ऑफ फ्लैजिलम एक डॉटर इंडिविजुअल के पास जा सके और दूसरा पेयर ऑफ फ्लैजिलम दूसरे डॉटर इंडिविजुअल्स के पास जा सके। तो इस तरीके से आपके जितने भी ऑर्गेनल्स हैं वो डुप्लीकेट करेंगे। इसके साथ साथ जो आपका डीएनए है वो रेप्लिकेट करेगा, यानी कि जो जेनेटिक मटेरियल होगा वो अमाउंट में डबल हो जाएगा। ये भी क्यों होगा? क्योंकि ऑब्वियसली आप दोनों डॉटर इंडिविजुअल्स को इक्वल डीएनए देना चाहते हैं और आप ये भी चाहते हैं कि जो अमाउंट ऑफ डीएनए है इंडिविजुअल में वो कांस्टेंट रहे, जितना पेरेंट में था उतना ही डॉटर इंडिविजुअल के पास आए। तो ऐसा करने के लिए आप उसको पहले डबल करेंगे और फिर उसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे between the two daughter individuals. अब यहाँ पे क्या होता है कि जब जेनेटिक मटेरियल डबल होता है तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स तो सेम रहते हैं, पर हर क्रोमोसोम अब दो सिस्टर क्रोमेटिड्स से बना होता है। जैसे ये मेरा एक क्रोमोसोम है तो ये मेरी एक सिस्टर क्रोमेटिड है, ये मेरा दूसरा सिस्टर क्रोमेटिड है, तो ये एक क्रोमोसोम में आपके दो सिस्टर क्रोमेटिड्स हो गए और ये दोनों सिस्टर क्रोमेटिड्स इस पॉइंट पे अटैच हैं। इस पॉइंट को कहते हैं सेंट्रोमियर। नेक्स्ट आएगा आपका एम फेज का प्रोफेज। प्रोफेज में क्या होता है, सबसे पहली बात तो जब आप नॉर्मली ये जो मैंने डायग्राम लगाया है, ये वाला डायग्राम, इस डायग्राम को लगाने का मेरा ये पर्पस था कि अगर आपने नॉर्मल माइटोसिस पढ़ा होगा तो आपको ये पता होगा कि माइटोसिस के दौरान कुछ कुछ स्टेप्स होते हैं जो कि आपको प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज में देखने को मिलते हैं। पर यूग्लिना में थोड़ी बहुत डिफरेंसेस हैं। यूग्लिना का जो माइटोसिस है ये आइडेंटिकल नहीं होता उस माइटोसिस के जो हम यूजुअली पढ़ते हैं। तो हमारा यहाँ पे ये एम रहेगा कि हम ये देखें कि क्या डिफरेंसेस हैं जो नॉर्मली हम माइटोसिस पढ़ते हैं उसमें और जो यूग्लिना में पाया जाता है उसमें। तो अभी हम देख के आए इंटरफेज, अब हम नेक्स्ट देखेंगे प्रोफेज। तो नॉर्मली प्रोफेज के टाइम पे क्या होता है कि जो आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो डिसइंटीग्रेट कर जाता है, यानी कि जो न्यूक्लियस के अराउंड प्रेजेंट न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो टूट जाती है, वो डिसइंटीग्रेट कर जाती है, जिससे जो आपके क्रोमोसोम्स हैं वो पूरे ऐसे साइटोप्लाज्म में आके लाई कर जाते हैं। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, एक ये जो फिगर बना रखी है इन्होंने, ये क्रोमोसोम है, इसमें दो सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं जो बीच में ऐसे अटैच्ड हैं एट दी सेंट्रोमियर। तो ये आपका नॉर्मली माइटोसिस में प्रोफेज के टाइम पे ऐसा होता है, पर यूग्लेना में ऐसा नहीं होता। यूग्लेना में जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो डिसइंटीग्रेट नहीं करती है, वो नहीं टूटती है, वो इंटैक्ट रहती है। तो पहला डिफरेंस ये नॉर्मल माइटोसिस और यूग्लेना में पाए जाने वाले माइटोसिस में हो गया कि यहाँ पे आप जैसे देख सकते हैं कि जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है ये इंटैक्ट है, ये नहीं टूटी, ये नहीं डिसइंटीग्रेट हुई। दूसरी बात, जो भी आपके न्यूक्लियोलाई हैं, जो भी आपके एंडोसोम्स हैं न्यूक्लियस में पाए जाने वाले, वो सारे फ्यूज करके एक सिंगल बॉडी बना देते हैं जिन्हें हम कहते हैं न्यूक्लियर बॉडी। अब नेक्स्ट फेज आता है आपका मेटाफेज। तो मेटाफेज के टाइम पे क्या होता है कि जितने भी क्रोमोसोम्स होते हैं वो सारे बीच में एक प्लेट पे आके अलाइन हो जाते हैं और इस प्लेट को आप मेटाफेजिक प्लेट कहते हैं कि जितने भी क्रोमोसोम्स हैं वो ऐसे आके अलाइन हो गए हैं बीच में। तो यहाँ पे आप जैसे देख सकते हैं, यहाँ पे क्योंकि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तो डिसइंटीग्रेट हुई नहीं, तो जितने भी क्रोमोसोम्स हैं वो ऐसे लॉन्गिट्यूडनली आके अलाइन हो जाएंगे At the centre of the nucleus. एक तरीके से आप कह लीजिए कि न्यूक्लियस के सेंटर पे बीच में सारे क्रोमोसोम्स आके अलाइन हो जाएंगे। अब यहाँ पे एक और फर्क आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डॉटेड जो लाइंस जा रही हैं ये एक्चुअली डोनेट कर रही हैं या शो कर रही हैं स्पिंडल फाइबर्स को, यानी कि जो नॉर्मल माइटोसिस होता है उसमें स्पिंडल अपैरेटस बनता है। ये स्पिंडल अपैरेटस का क्या काम होता है? स्पिंडल अपैरेटस ये दोनों सिस्टर क्रोमेटिड्स को एक दूसरे से अलग करता है। अब आपको पता है कि हर एक क्रोमोसोम में दो सिस्टर क्रोमेटिड है। जब आप इक्वल डिवीजन करना चाह रहे हैं जेनेटिक मटेरियल का, तो इस तरीके से डिवीजन होता है कि एक सिस्टर क्रोमेटिड एक सेल के पास जाएगी और दूसरी सिस्टर क्रोमेटिड दूसरे सेल के पास जाएगी। तो इन दोनों को स्प्लिट करने का, एक दूसरे से अलग करने का काम किसका होता है? स्पिंडल फाइबर्स का होता है। ये स्पिंडल फाइबर्स इनसे अटैच हो जाते हैं और इन दोनों को और इनको एक दूसरे से अलग करते हैं। तो ये आपका स्पिंडल अपैरेटस या स्पिंडल फाइबर्स का काम होता है। बट यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं, यहाँ पे ऐसे कोई स्पिंडल अपैरेटस नहीं बनता है। तो euglena में the chromosomes will align longitudinally and there is no spindle apparatus formed. कोई भी स्पिंडल अपैरेटस यहाँ पे फॉर्म नहीं होता है। नेक्स्ट फेज आता है एनाफेज। एनाफेज में एक्चुअली क्या होता है कि ये जो दोनों आपके सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं ये एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं और वो दोनों ऑपोजिट पोल के टुवर्ड मूव करना शुरू करते हैं। ये आपका एक पोल है, ये आपका दूसरा पोल है। तो आप देख सकते हैं ये वाले सिस्टर क्रोमेटिड इधर मूव कर रहे हैं, ये वाले सिस्टर क्रोमेटिड इधर मूव कर रहे हैं। तो इस तरीके से वो दोनों एक दूसरे से अलग होते हैं और ऑपोजिट पोल्स के टुवर्ड्स मूव करना शुरू करते हैं। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं इस वाले फिगर में जो सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं उनको खींचने का काम कौन कर रहा है? यही स्पिंडल फाइबर्स। अभी हमने कहा कि euglena में तो स्पिंडल फाइबर्स बनते ही नहीं, स्पिंडल अपैरेटस बनता नहीं। तो ये सवाल आता है कि भाई इनमें जो सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं वो कैसे ऑपोजिट पोल्स के टुवर्ड्स मूव करते हैं? इसका आंसर है म्यूचुअल रिपल्शन से। जो सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं वो एक दूसरे से अलग हो जाते हैं and they move to opposite poles by mutual repulsion. वो एक दूसरे से म्यूचुअली रिपेल करते हैं, एक दूसरे से रिपेल होने की वजह से वो ऑपोजिट पोल के टुवर्ड्स मूव करते हैं। एक और चीज़ जो एनाफेज में देखने को मिलती है वो ये है कि आपको यहाँ पे दिख रहा है जैसे लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अक्रॉस एक फरो बनना शुरू हो जाता है। ये जो फरो बनना शुरू हुआ है ये लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अक्रॉस बनना शुरू हुआ है, इसे कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल फरो। यही फरो डीप होता जाएगा होता जाएगा एंड फाइनली इसी की वजह से दोनों डॉटर इंडिविजुअल्स एक दूसरे से सेपरेट हो जाएंगे। तो ये आपका एनाफेज के दौरान बनना शुरू होता है। अब टीलोफेज जो फाइनल फेज है आपका एम फेज में, उसमें क्या होता है, उसमें दोनों पोल्स पे जो आपके क्रोमेटिड्स इकट्ठा हुए थे उनके अराउंड एक नई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बननी शुरू होती है, क्योंकि पहली वाली न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तो डिसइंटीग्रेट हो गई थी, बट यहाँ पे euglena में तो कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसइंटीग्रेट हुई ही नहीं थी। इसका मतलब ये है कि जो आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही है उसी में कंस्ट्रिक्शन होने के कारण दोनों न्यूक्लियस एक दूसरे से सेपरेट होंगे। इसके अलावा जो आपका न्यूक्लियर बॉडी है वो भी स्प्लिट हो जाती है दो न्यूक्लियर बॉडीज में, ताकि एक एक न्यूक्लियर बॉडी दोनों न्यूक्लियाई को मिल जाए। तो ये जो सारा प्रोसेस है splitting of this nuclear membrane, ठीक है, और साथ में ये जो लॉन्गिट्यूडनल फरो बनना शुरू हुआ है, ये सारा आपका एनाफेज के दौरान होता है। और फाइनली टीलोफेज के दौरान ये जो आपका न्यूक्लियर कंस्ट्रिक्शन है ये कंप्लीट हो जाता है, जिससे आपको दो न्यूक्लियस मिल जाते हैं। तो ये चीज़ आपको टीलोफेज के दौरान मिलेगी कि आपको दो न्यूक्लियस मिल गए। एंड फिर फाइनली जब आपका ये लॉन्गिट्यूडनल फरो ये डीप होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा, और यहाँ से जब ये स्प्लिट हो जाएगा पूरा, तो इससे आपको दो डॉटर इंडिविजुअल्स मिलेंगे। और इसी को आप साइटोकाइनेसिस कहते हैं कि इसका जो साइटोप्लाज्म है वो स्प्लिट हो गया, यानी कि जो दो डॉटर इंडिविजुअल्स हैं वो एक दूसरे से अब अलग हो गई। तो यहाँ पे मैंने बताया आपको कि जब आप एम, अ, माइटोसिस पढ़ते हैं तो माइटोसिस में होता है आपका एक इंटरफेज और एक आता है आपके पास एम फेज। और एम फेज में मैंने आपको बताया कि सबसे पहले तो आपके पास आएगा प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और चौथा आएगा आपके पास टीलोफेज। और टीलोफेज के एंड में आपका न्यूक्लियस का डिवीजन कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद आता है आपका साइटोकाइनेसिस, जिसमें आपका साइटोप्लाज्म का डिवीजन हो जाता है। तो ये थोड़ा सा आपने सेल साइकिल का भी यहाँ पे पढ़ा। तो टीलोफेज का फाइनल पॉइंट है कि nuclear membrane will constrict resulting in the formation of two daughter nuclei. अब हम देखेंगे कि यूग्लिना में मल्टीपल फिजन के थ्रू कैसे डिवीजन होता है। तो सबसे पहली बात मल्टीपल फिजन से पहले जो आपको पढ़नी है वो है प्रोसेस ऑफ एनसिस्टमेंट, कि एनसिस्टमेंट क्या होता है। एनसिस्टमेंट टर्म का मतलब है कि किसी सिस्ट के अंदर इंक्लोज करना, ठीक है। सिस्ट कोई हो-, सिस्ट का क्या मतलब होता है? हार्ड कवरिंग, एक हार्ड जिलेटिनस कवरिंग, उसके अंदर कोई भी ऑर्गेनिज्म अपने, अपने आप को इंक्लोज कर ले, उस प्रोसेस को कहते हैं एनसिस्टमेंट। और एनसिस्टमेंट सिर्फ यूग्लिना में ही नहीं मिलता, वो और भी इंडिविजुअल्स में मिलता है। पर यहाँ पे जो आपको बात ध्यान रखने की है वो ये है कि एनसिस्टमेंट, अगर कोई इंडिविजुअल एनसिस्टमेंट अंडरगो कर रहा है तो वो कब अंडरगो कर रहा है? जब उसकी कंडीशंस अनफेवरेबल हैं। अगर उसको आपने किसी स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट में रख दिया है, जैसे कि मान लीजिए उसको ठीक से खाना नहीं मिल रहा है, ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव हीट है या बहुत सूखा पड़ गया यानी कि ड्रॉट है, तो ऐसी अनफेवरेबल, ऐसी स्ट्रेसफुल कंडीशंस में जो ऑर्गेनिज्म है वो एनसिस्टमेंट अंडरगो करता है। वो अपने अराउंड एक थिक सिस्ट बना लेता है जिससे उसको इन अनफेवरेबल कंडीशन से प्रोटेक्शन मिले, जिससे वो इन सब अनफेवरेबल कंडीशंस को सर्वाइव कर सके। ऐसी स्टेज में जो ऑर्गेनिज्म होता है वो बिल्कुल इनएक्टिव हो जाता है, उसकी जो भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ हैं वो सप्रेस हो जाती हैं। अब उसका जो ध्यान है वो इस बात पे है कि वो कैसे इस स्ट्रेसफुल पीरियड से अपने आप को बाहर निकाले। उसका काम ये है कि अब वो कैसे इस स्ट्रेसफुल पीरियड को काटे और एक ऐसे एनवायरनमेंट में जाए जहाँ पर वापस से उसको वो सारी चीज़ें मिले जो उसकी ग्रोथ के लिए ज़रूरी है। तो ऐसे केस में वो जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है वो कम हो जाती है, काइंड ऑफ ख़त्म हो जाती है। तो ऐसे में इट बिकम्स इनएक्टिव। जो यूग्लिना है अपना फ्लैजिला लॉस्ट कर देगा, क्योंकि अब उसका काम स्विम करना नहीं है, क्योंकि स्विमिंग में आपको पता है जब फ्लैजिला को मूव करना होता है तो एटीपी लगती है, तो वो एनर्जी कहाँ से आएगी, इतने स्ट्रेसफुल कंडीशन में खाना नहीं मिल रहा है तो वो एनर्जी कहाँ से आएगी, तो इसलिए वो यूग्लिना अपना फ्लैजिला लूज कर देता है, ऑर्गेनिज्म राउंड हो जाता है और अपने अराउंड एक थिक जिलेटिनस कवरिंग बना लेता है जिसे हम कहते हैं सिस्ट। अब ये जो जिलेटिनस कवरिंग है, ये जो कवरिंग है ये कहाँ से आती है, किस चीज़ की सिक्रीशन से बनती है? ये जो म्यूसिफेरस बॉडीज एक्टोप्लाज्म में पाई जाती हैं उनकी सिक्रीशन से ही सिस्ट बनती है। और जैसे कि अभी हमने देखा कि सिस्ट का क्या काम है, it helps the organism to survive through the stressful condition. कैसे स्ट्रेसफुल कंडीशन को काटा जाए, और साथ ही साथ it also helps in the dispersal of organism. अब आप देखिए जैसे एक सीड होता है, सीड इतना रिजिड होता है, सीड की वजह से प्लांट्स का डिस्पर्सल होता है एक जगह से दूसरी जगह। इसी तरीके से अगर यूग्लिना इंसिस्टेड है, अगर यूग्लिना सिस्ट में इंक्लोज्ड है तो क्या होगा कि वो पानी के साथ बह जाएगा। अब किसी एरिया में बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है मान लीजिए पानी का, वो अनफेवरेबल था यूग्लिना के लिए, वो ऑप्टिमम टेम्परेचर नहीं था पानी का जो उसकी ग्रोथ को सपोर्ट करे, तो यूग्लिना ने अपने अराउंड एक सिस्ट बना ली। अब वो क्या करेगा, जो पानी है, पानी के साथ ये जो एंसिस्टेड यूग्लिना है वो बह जाएगा, और मान लीजिए वो बह कर किसी ऐसी लोकेशन पे आ गया जहाँ पे उसका फेवरेबल टेम्परेचर है, वापस से फेवरेबल सिचुएशंस आ गई, तो अब जो ये यूग्लिना है ये अपनी सिस्ट को लूज कर देगा और वापस से अपनी जो भी एक्टिविटी थी उसको रिज्यूम कर लेगा, मेटाबॉलिकली एक्टिव हो जाएगा, अपने फ्लैजिला वापस से रिगेन कर लेगा और साथ के साथ वो बाकी सारी एक्टिविटीज़ जो थी वो शो करने लगेगा जो उसने अभी तक, अ, एक तरीके से पॉज करी हुई थी क्योंकि वो अनफेवरेबल कंडीशन में था। तो इस तरीके से जो यूग्लिना का, अ, एंसिस्टमेंट स्टेज होता है, यानी कि जो सिस्ट स्टेज होती है, वो उसके डिस्पर्सल में भी हेल्प करती है। तो अब ये क्वेश्चन आता है कि अच्छा ये तो अनफेवरेबल कंडीशन के टाइम पे बनने वाली एक स्टेज है, इससे कैसे यूग्लिना का रिप्रोडक्शन में फ़ायदा हो रहा है? तो इसका जवाब ये है कि इस सिस्ट के अंदर जब ऑर्गेनिज्म होता है तब वो ऑर्गेनिज्म डिवाइड कर सकता है बाय फिजन, और ऐसा हो सकता है कि वो लॉन्गिट्यूडनल फिजन बार-बार रिपीटेडली अंडरगो करे, इससे बहुत सारे डॉटर इंडिविजुअल्स आपके पास आ जाएँगे और वो सारे डॉटर इंडिविजुअल्स इस म्यूसिलेजिनस मास में एम्बेडेड रहेंगे और हर डॉटर इंडिविजुअल अपने अराउंड एक सिस्ट कोट बना लेगा। और इस स्टेज को अब आप जैसे ये वाला देख सकते हैं, वाला सी वाला फिगर है, इसमें उन्होंने दिखा रखा है कि कैसे एक म्यूसिलेजिनस मास के अंदर इतने सारे डॉटर इंडिविजुअल्स हैं और हर डॉटर इंडिविजुअल ने अपने अराउंड एक म्यूसिलेजिनस कोट बना लिया है। तो यही स्टेज आपकी मल्टीपल फिजन है। मल्टीपल फिजन में यही होता है, बार-बार इंडिविजुअल ने डिवाइड किया और बार बार इंडिविजुअल के डिवाइड करने की वजह से, मतलब न्यूक्लियस के डिवाइड करने के बाद जब साइटोकाइनेसिस हुआ तो आपको ऐसे बहुत सारे इंडिविजुअल्स मिल गए। और ये स्टेज जो है यूग्लिना की वो क्लामाइडोमोनास एल्गी के पाल्मेला स्टेज को रिजेंबल करती है। क्लामाइडोमोनास एक यूनिसेलुलर एल्गी है और इसकी एक स्टेज होती है पैल्मेला स्टेज, उस स्टेज से स्टेज रिजेंबल करती है, इसलिए इसको पैल्मेला स्टेज भी कह देते हैं। तो इस तरीके से ये जो लॉन्गिट्यूडनल फिजन है वो बार-बार होता है, तो उसको आप मल्टीपल फिजन कहते हो और ये सिस्ट स्टेज के अंदर होता है। तो अब क्या होता है कि बाद में जब फेवरेबल कंडीशन वापस से अराइज होंगी तो ये जितने भी डॉटर इंडिविजुअल्स हैं ये इनके पास अपना अपना एक फ्लैजिलम आ जाएगा और ये इस सिस्ट को तोड़ के अपना बाहर निकल जाएंगी, एस्केप कर जाएंगी इनटू द वाटर एंड वापस से अपने जो नॉर्मल लाइवलीहुड है वो अटेन कर लेंगी, वा-, वापस से अपनी जितनी भी एक्टिविटीज़ है वो परफॉर्म करने लग जाएंगी। अभी जैसे हमने देखा कि मल्टीपल फिजन हो रहा है, कभी-कभार ऐसा होता है कि बाइनरी फिजन होता है और जो दो डॉटर इंडिविजुअल्स हैं वो ही बाहर निकलते हैं, तो वो डिपेंड करता है एनसिस्टमेंट के बाद बाइनरी फिजन या मल्टीपल फिजन कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे हमने देखा कि एनसिस्टमेंट के बाद कैसे मल्टीपल फिजन से ऑर्गेनिज्म अपने आप को रिप्रोड्यूस कर रहा है। तो ये थी यूग्लिना की रिप्रोडक्शन पे वीडियो। आई होप आपको पसंद आई होगी। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching and take care.